छपरा में किस तरह 50 से अधिक मरे।
शराब माफियाओं के द्वारा छापेमारी के दौरान उत्पाद विभाग की पुलिस पर लगातार हमला किया जा रहा है। बिहार के बेगूसराय में शराब की सूचना पर छापेमारी करने पहुंचे उत्पाद थाना की पुलिस पर एक बार फिर शराब माफियाओं ने हमला कर दिया। इस घटना में कई पुलिसकर्मी घायल हो गए। पूरी घटना मुफस्सिल थाना क्षेत्र के रजौड़ा वार्ड 12 की है, जहां शराब के खिलाफ कार्रवाई करने गई पुलिस पर पथराव हुआ। जैसे ही पुलिस की टीम मोहल्ले में प्रवेश कर छापेमारी शुरू की, तभी दर्जनों की संख्या में महिला और पुरुष मिलकर लाठी डंडे लेकर पुलिस टीम पर हमला कर दिया। इसके बाद पुलिस को पीछे हटना पड़ा। इस दौरान भीड़ ने रोड़ेबाजी और पथराव शुरू किया। तस्वीरों में आप साफ देख सकते हैं कि कैसे पुलिस झोपड़ी नुमा घर को तोड़कर घर के अंदर रखे गए गैलन से केमिकल युक्त तारी को नष्ट कर रही है और झोपड़ी नुमा घर को भी तोड़ रही है। करीब एक घंटे तक पुलिस और ग्रामीणों के बीच हंगामा होता रहा।
देखिए
इस घर में कितना जर्किन कितना रखा हुआ है, आप लाइव देख सकते हैं।
कितना तारी है, देखिए देखिए देखिए, मिलावटी तारी है और नौसादर मिलाया हुआ है, केमिकल मिलाया हुआ, देखिए कितना तारी है।
कितना केमिकल बना किया हुआ है,
सारा सुनिए ना, उसको गिराइए सुंदर।
आप देख सकते हैं। उसको सर सिचुएशन को देखिए, देखिए लाइव दिखा रहे हैं हम लोग कि किस तरह से। देखिए उधर भी डब्बा में कितना अधिक है।
पथराव के बाद काफी संख्या में पुलिस मौके पर पहुंची और छापेमारी कर करीब 400 लीटर केमिकल युक्त तारी को नष्ट किया। हालांकि इस दौरान किसी की गिरफ्तारी नहीं हो पाई। वहीं इस पूरी घटना को लेकर सब इंस्पेक्टर ने कहा कि शराब माफिया सोचते हैं कि हमला करेंगे, पथराव करेंगे तो छापेमारी नहीं होगी, लेकिन ऐसा नहीं है। पुलिस डरने वाली नहीं और लगातार ये अभियान चलाया जाएगा।
गुप्त सूचना से प्राप्त हुई कि यहाँ पे अवैध किण्वित तारी, केमिकल वेस्ट, जिसमें नींद की गोली और नौसादर मिलाकर के बनाया जाता है, बहुत बड़े पैमाना पे यहाँ बनाया जा रहा था रजौरा वार्ड नंबर 12 में, जहाँ पर हमारी टीम के द्वारा छापेमारी की गई। छापेमारी के दौरान घर में करीबन 350 लीटर किण्वित तारी प्राप्त हुआ और उस दौरान वहाँ के व्यक्तियों को कहा गया कि जो है चले थाना पे जाके जो बताना वो थाना पे बताइए। उनके द्वारा रिटेलिएशन किया गया, बांस से वार किया गया और पत्थरबाजी की गई। तो इसके आरोप में अपने उत्पाद थाना से मैंने अपना खुद का आर्मी, खुद की जो टीम है उसको बुलवाया और वहाँ पर जाकर के वापस से कार्रवाई किया, लेकिन वहाँ कोई आदमी प्राप्त नहीं हुआ जिससे कोई किसी की गिरफ्तारी नहीं हुई। नहीं, कोई थोड़ी बहुत हल्की बहुत चोट लगी है जो नाम मात्र का है, इतना ज्यादा बताना नहीं है।
थोड़ी बहुत हल्की फुल्की चोट आई है। आगे कार्रवाई कि हम लोग जो है इस तरह से रिटेलिएट करके यहाँ से हटने वाले नहीं है। फिर आएंगे, जो भी होगा फेंकेंगे, जो पकड़ाएगा स्पॉट पर उसको पकड़ेंगे, जो कानूनी कार्रवाई होगी करेंगे। ये अनवरत है, ऐसा नहीं कि ढेला पत्थर ईंटा दे दिया तो हम लोग यहाँ से परमानेंट जो है हट जाएंगे। हम लोग बराबर जो है चेक बैलेंस करते ही रहेंगे किसी भी स्थिति में।
जो असामाजिक तत्वों के द्वारा हमला किया गया उस पर किस तरह की कार्रवाई होगी?
अभी तो कुछ पहचान में नहीं आई है, पहचान वगैरह होगी तो कार्रवाई कर दी जाएगी।
इस घटना के बाद अब सवाल ये उठता है कि जहरीली शराब से हुए इतने मौत के बाद भी अगर शराब कार्रवाई पर लोग इस तरह से पुलिस पर हमलावर रहेंगे तो आखिर बिहार में शराबबंदी कैसे लागू होगी? बिहार में शराब से हो रही मौत कैसे रुकेगी? बेगूसराय से सौरभ कुमार की रिपोर्ट, bihar tak।